हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. तो दोस्तों कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो दोस्तों, दोस्तों आज मैं बनाने जा रही हूँ मूली और मूली के पत्तों की सब्ज़ी। तो चलिए दोस्तों, आज मैं बनाने जा रही हूँ मूली की सब्ज़ी। तो दोस्तों अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए ताकि मेरे आने वाले वीडियो आपको मिलते रहें। तो दोस्तों आज मैं बनाऊँगी मूली की सब्ज़ी। तो, तो मैंने सबसे पहले क्या किया है, मूली को धुल लिया है अच्छे से। मूली के पत्ते और मूली को अच्छे से धुल के इस पानी को सुखा लिया है। अब मैं क्या करूँगी, इसको काटूँगी, बहुत ही पतले पतले साइज़ में इसको काट लूँगी और उसके बाद में कुकर में उबालूँगी। तो देखिए दोस्तों, मैंने बहुत ही पतले पतले साइज़ में मूली और मूली के पत्तों को काट लिया है। ये देखिए, अब मैं इसको कुकर में डाल के उबालूँगी। तो दोस्तों मूली तो ऐसे भी खाने के साथ अच्छी लगती है, पर मूली की सब्ज़ी भी बहुत ही टेस्टी लगती है। आप एक बार इस तरह से बना के देखिए ज़रूर, बहुत अच्छी लगती है। तो मैंने कुकर में सारे मूली के पत्तों को डाल दिया है। इसमें हल्का सा पानी डालूँगी, ज़्यादा नहीं, बिल्कुल थोड़ा सा पानी डाल के उबालूँगी। एक सीटी आने के बाद में उसको उतार लूँगी। ये देखिए दोस्तों, मूली बहुत अच्छे से पक गई है। ये देखिए, आप देख सकते हैं। तो अब मैं क्या करूँगी, इसका सारा पानी निचोड़ लूँगी। इस तरह से दबा दबा के सारा पानी निचोड़ लेना है। सारा पानी निचोड़ लेना है, बिल्कुल भी पानी नहीं रहना चाहिए क्योंकि ये बहुत सूखी सूखी सब्ज़ी बनानी है ना, तो इसलिए ये देखिए दोस्तों, मैंने पानी सारा निचोड़ दिया है। अब मैं इसको छौंकूँगी। तो मैंने छौंकने के लिए क्या किया है, लहसुन लिया है और हरी मिर्च लिया है, जीरा लिया है और कढ़ाई में तेल डाल दिया है। तेल गर्म हो गया, इसमें जीरा डाल दूँगी और लहसुन डाल दूँगी, दोनों को अच्छे से पकाऊँगी। हरी मिर्च डाल दूँगी, थोड़े से मसाले डालूँगी और मसाले डालने के बाद में मूली डाल दूँगी, मूली और मूली के पत्ते। उसके बाद में अच्छे से चलाना है इसको, इससे खुला ही पकाना है, पकी हुई तो है ही पहले से ही, बस इसको सुखाते रहना है एकदम। ये जब हल्का सा रेड रेड होने लगे तभी समझ लीजिए। अब इसमें नमक डाल दिया है मैंने टेस्ट के अनुसार। अब इसको मैं खुला ही पकाऊंगी और बीच बीच में चलाते जाऊंगी अच्छे से, ताकि चिपके ना, सब्ज़ी जले ना। धीमी धीमी आंच पे इसको पकाना है, थोड़ा सा टाइम लगेगा, लेकिन यकीन मानिए दोस्तों सब्ज़ी बहुत अच्छी लगती है इस तरह से बनाने में। तो मैं बीच बीच में चलाते जा रही हूँ। ये देखिए दोस्तों, सब्ज़ी का कलर चेंज होने लगा है। जब कलर एकदम से वैसा हो जाए, एकदम ब्राउन ब्राउन सा, तभी सब्ज़ी एकदम रेडी हो जाएगी पक्के। तो दोस्तों एक बार ट्राई करिएगा ज़रूर इस तरह से बना के, बहुत टेस्टी लगती है सब्ज़ी। इस तरह से बना के आप पराठे भी बना सकते हैं और या फिर से रोटी के साथ खा सकते हैं। देखिए दोस्तों, सब्ज़ी मेरी पक चुकी है। ये देखिए, बिल्कुल सूखी सूखी सब्ज़ी, इसका सारा पानी मैंने सुखा लिया है।
तो चलिए आप लोगों के लिए मैंने सर्व कर दिया है। ये लीजिए मूली की सब्ज़ी और रोटी, टेस्ट करके बताइएगा कैसी है। तो अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो वीडियो में। Thanks for watching दोस्तों।